ओम नमाँ शिवाये भादपद मास क्रिश्न प्रक्ष ब्रिहस्पतवार एकादशी तिथी दोपहर सवा बारह वजे तक लगी रहेगी तत पस्चाथ द्वादशी तिथी प्रारम हो जाएगी चंद्रमा पुनरवसु नक्षतर में 3 बच कर 15 मिनट तक चलते रहेंगे तत पस्चाथ पुष्च नक्षतर में प्रवेश कर जाएंगे पुनरवसु नक्षतर के नक्षतर स्वामी प्रिहस्पति देव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, सांत प्रकृती वाले, लोगप्रिय, धन और बल से युक्त, सास्तरों को जानने वाले, अच्छी अस्मरण सक्ती वाले होते हैं ऐसे जातक धन और एस्वार से युक्त, भौती के च्छाव से परिपूर्ण, सही पुर्वानुमान लगाने वाले, प्रसिद्धी प्राप्त करने वाले, अपने आप में संतुष्ट और उच्च विलासी भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा ब्रिहस्पती और चंद्रमा की सिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज सुबह 9.45 मिनट तक मिथुन डासी में ही चलते रहेंगे, तद पस्चात कर कराशी में प्रवेश कर जाएंगे आज सुबह से बहुत ही महत्पूर समय प्रारंभ हो रहा है, जिसमें ब्रिहस्पती के साथ ही साथ पुसे नक्षत्र का संयोग 9.50 मिनट के बाद प्रारंभ होगा, जिसको गुरु पुसे योग की संग्या दी गई है यह योग पूरे दिन कायम रहेगा, ऐसे समय में महत्पूर और विशेश प्रयोजन वाले कारे प्रारंभ किये जा सकते हैं और सफलता की उमीद लगभगशत प्रद्शत बनी रहती है यह एक महत्पूर संयोग होता है, जिसमें मन वांचित सफलता मिलती है इस योग में प्रारंभ किये गए कारे सफलता पूर्वक पूरे होते हैं हाला कि इस योग में राहु चंद्रमा की यूती भी ढाई दिन तक बनी रहेगी जिसमें निर्णे लेने की छमता प्रभावित होने का अंदेशा भी बनता है इसलिए सोच समझ कर महदपुर्णे ने सावधानी पूर्वक लेने चाहिए मेश राशी वाले जातकों के लिए द्रिड़िच्छा सक्ती और प्रभल आत्मिश्वास कारी और जिनाव को सफल बनाएंगे धन लाव मन मुताविक बना रहेगा और सासन सताव अधिकारियों का सहीयोग जारी रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे और साजह दारी के कामों में सफलता मिलेगी मगर कुछ मामलों में मानसिक दबाओ, धर्म की इस्थिती और घर्ग रिहस्ती के प्रती चिंता का संकेत मिलता है अपने सामान के प्रती सावधानी या पेक्चित है, चोरी होने या गायव होने का अंदेशा बनता है हलाकि नीजी निवेश, वाहन और प्रापर्टी के मामलों में आज का दिन अनकूल रहेगा मा के स्वास्त में सुधार और सहयोग संभावित है, विद्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा और प्रयास पूरे होंगे ब्रिश राशिके राशिष्वामी सुक्र छठमे भाव में स्वारासिस्थ होकर रिहस्त्ती के साथ बैठे हैं धन संबंदी मामलों में लाव और धर्ग रिहस्ती संबंदी निवेश के विशें में गम भिरता बढ़ेगी कार योजनाओं को सफल तरीके से लागू करेंगे मगर कुछ मामलों में कार योजनाओं की रुकावट का संगेद भी मिलता है हलाकि आपका उर्जास्तर प्रभावित रहेगा मगर आठिक लाव की स्थिति मन मुताबिक बनी रहेगी और वित्ति ये आवशकताओं को नीयोजित करने में सफल रहेंगे मिरने लेने में सावधानी अप्रेक्चित है और स्वास संबंधी आवशक सावधानी भी बनाए रखें विद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा प्रयास करें सफलता मिलेगी और वयवाही प्रस्ताव फलिभूत होंगे मिथुन राशी वाले जातकों के लिए रचनात्मक सक्रियता में भृध्धी होगी ग्रिहोपियोगी वस्तुओं में निवेश होगा और पारिवारी फ्रेरणा बनी रहेगी कारियोजनाओं में सहयोग मिलता रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे मगर साजेदारी के कामों में रुकावट की संभावना बनती है आठिक लागमन मुताविक मिलता रहेगा और नई कारियोजनाओं की सुरुवात संभाव है मगर कुछ मामलों में निरने लेने में भ्रहम की इस्थिति और लेन देन में सावधानी रखनी चाहिए विद्यातियों के लिए आज का दिन अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और मांगली कारियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा करक राशिके जात्मों के लिए रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी और नेतित करने की छमता का विकास होगा और अनावस्य खर्च अंचाही यात्रा भी संबावित है विभागी कर्मचारियों से सहयोग और कारी योजनाओं में सफलता मिलेगी बैभारिक पक्ष सक्री रहेगा और नई कारी योजनाओं के प्रस्ताव लागू करेंगे आठिक लाव की इस्तिती मनमुताविक बनी रहेगी और स्वास सम्मंधि जटिलताओं में कमी आएगी कुछ नई जिम्मेदारियों को पूरा करना पड़ेगा विध्यात्यों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा अध्यान अध्यापन में अभ्यास जारी रखें सफल रहेंगे और वैवाहिक प्रस्ताव फलिभूत होंगे सिंग राशिक जात्यों के लिए आठिक लाव की इस्तिती मनमुताविक बनी रहेगी और ब्यावसाइक योजनाओं में विकास होगा सासन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और नई कारियोजनाओं को लागू करने में मदद मिलेगी मित्रों रिष्टेदारों से भी लाव संभव है और आज की साजेदारी सफल रहेगी नकारात्मक विचारों वाले व्यक्तियों से दूर रहे कुछ मामलों में धन, खर्च, मानसिक तनाव, ग्रिहोपयोगी वस्तों में ब्रिध्धी और अनावसक यात्राओं का संकेत भी मिलता है विध्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी है, सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है साथ ही वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्याराश के जात्रों के लिए कारेच्षेदर में विकास और नई कार्योजिनाव की उपलब्धी का योग बनता है आर्थिक सहयोग बना रहेगा और मित्रों और संबंधियों से सकारात्मा प्रेरणा मिलती रहेगी भागेवस काम अच्छे होंगे और आत्मिश्वास में विल्दी होगी मगर कुछ मामलों में भ्रहमात्मा की इस्तिती और आय संबंधी संसाधनों में रुकावट का संकेत भी मिलता है हाला कि अधिकारियों का सहयोग और उनकी प्रेरणा बनी रहेगी और अपने बुद्धी कोसल से उसका हल निकालने में सफल रहेगे विद्यात्मियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा तुला रासिके जात्कों के चल रहे कारियोजनाओं में विकास होगा रुके हुए काम पूरे होंगे और नीजी निवेस के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा धार्मिक भावना में बृद्धी होगी और सरकारी कामों में सहयोग मिलेगा रचनात्मक प्रया सार्थक होंगे नई कारियोजनाओं के प्रस्तावर संभावित हैं और आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता जाएगा मगर कुछ हीयोजनाओं के रुकावट का संकेत भी मिलता है और कुछ हीयोजनाओं सफलता पूर्वपूरी होंगी राजनेते व्यक्तियों से मुलाकात और सरकारी सहयों कायम रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा सिक्षा प्रत्योगिता में सखलता संभावित है पिता के स्वास्त की चिंता और व्यावसाइक सावधानी अप्यक्षित है ब्रिष्चिक राश के जात्कों के लिए स्वास्त संभन्धी सावधानी रखनी चाहिए चंद्रमा के याठ्षने ततपस्चात नवे भाव में चलने से मानसिक दबाव और नकारात्मक सोच बनी रहेगी और भ्रहम की इस्थिती भी संभावित है कुछ मामले लंबित हो सकते हैं मगर साजेदारी के प्रस्ताव लावदायक सिद्ध होंगे पारिवारिक डायत की पूर्ती होगी नई कारियोजनाव के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा छोटी यात्रा और देवदर्शन के योग बनते हैं संतान संभन्दी मामलों में खर्च का संकेत मिलता है और वैवाहिक मामलों में रचनात्म कुर्या सार्थक होंगे विद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा और सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी धनु राशिके जात्कों के लिए कारेच्छत की सक्रियता बनी रहेगी और मानसिक संतुष्टी महसूस होगी अधूरे कारे पूरे होंगे, साजेदारी के नए प्रस्ताव सामने आएंगी और ओजनाये पलिभूत होंगी सरकारी काम का आज में लाव मिलेगा और सरक्षडी कारियों में सफलता संभावित है परिश्रम की प्रवरीती बरकरार रहेगी मगर स्वास संबंधी सावधानिया रखनी चाहिए सूर्य बुद्ध की यूती नवे घर में सकारात्मक विचारों को जन मिलेगी व्यावसाई कुपलब्धी और निर्णय लेने की छमता में सुधार होगा साज्यदारी लावधायक रहेगी संतान संबंधी मामलों में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा मकर राशिके जात्कों को धहर सकारात्मक सोच और सावधानी रखनी चाहिए राहु चंद्रमा का योग आपके साथ में घर में चल रहा है नकारात्मक विचारों का आना मानसिक दबाव, कारिछमता महरास और भ्रमात्मक इस्तिती का संकेत भी मिलता है ठोस और महत्पूल मिरने सावधानी को रख सोच समझकर लेना चाहिए हाला कि बिहस्पति शुक्र की यूती से विभागी अधिकारियों का सहयोग और सकाराधनों पेरणा बनी रहेगी काम करने में मन लगेगा, सामाजिक प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी और संतान संबंधी मामलों में आत्मिश्वास बढ़ा रहेगा आर्थिक लाव में सहयोग मिलेगा, सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा कुम्ब राशिके जातकों के लिए प्रबल रिडिच्छा सक्ती बनी रहेगी और कारे छेतर में बिस्तार होगा नई कारी ओजनाओं के प्रस्ताव लागू होंगे और आप लिश्वास में गृत्धी होगी सरकारी कामकाज में साजेदारी सफल रहेगी और आठिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा पारिवारिक प्रेरना बनी रहेगी मगर सफार संब्न दिजटिलताएं शारिरिक और मानसिक अस्तर को प्रभावित कर सकती है साथ ही विवादित मामले संवेदन सील रहेंगे बिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत करनी पड़ेगी, सफलता संभावित है, साथ ही वैवाहिक रस्ताव अनकूल रहेंगे मीन राशी के जात्कों को कारे छेतर में सावधानी रखनी चाहिए, आपकी कारी उर्जा और आत्मिश्वास पर भावित हो सकता है मगर पहले की चली आ रही योजनाओं में गती आएगी, साजेदारी में लाव मिलेगा और कारे छमता बढ़ेगी धैर्य और संयम से काम लेते हुए रचनात्म प्रयास जारी रखें निजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, आर्थिक छेत में सहयोग जारी है मगर स्वास सम्मन्धी सावधानिया भी रखनी चाहिए विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा, शिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें सफल रहेंगे और वयवाहिक मामले अनकूल रहेंगे आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाये